आजादी की पचहत्तरवीं वर्षगांठ पर केंद्र सरकार ने हर घर तिरंगा अभियान चलाने का फैसला लिया है। वहीं दूसरी ओर कांग्रेस गौरव यात्रा निकालेगी। नौ अगस्त से चौदह अगस्त तक कांग्रेस पद यात्रा करेगी। jharkhand के सभी जिलों में गौरव यात्रा के तहत कांग्रेस नेता पद यात्रा करेंगे।
अगस्त क्रांति दिवस के अवसर पर नौ अगस्त से कांग्रेस पूरे देश में आजादी की गौरव यात्रा निकालेगी, जो चौदह अगस्त तक चलेगा। इस पद यात्रा कार्यक्रम को लेकर प्रदेश कांग्रेस ने अपनी सभी तैयारियां पूरी कर ली हैं। आजादी के पचहत्तर वर्ष के मौके पर आयोजित पद यात्रा में कांग्रेस पार्टी का संदेश लोगों तक पहुंचाएगी। कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर ने कहा कि इसको लेकर सभी जिला से संयोजक को जिम्मेदारी दी गई है।
अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के निर्देशानुसार पूरे देश में हम लोग आजादी की पचहत्तरवीं वर्षगांठ को आजादी की गौरव यात्रा के तौर पर मना रहे हैं और पूरे राज्य में हम लोग आजादी की गौरव यात्रा नौ तारीख से शुरू करके चौदह अगस्त तक करेंगे और पदयात्रा करना है और सभी जिलों में करना है। सभी जिलों में माननीय मंत्रीगण, माननीय विधायकोगण विधायकगण जो है उन सभी की को जिम्मेवारी दी गई है। सभी लोग आ, अप, अपने अपने जिले में जाकर जिनको जिस जिले की जिम्मेदारी है उसमें जाकर के पदयात्रा के दौरान उपस्थित रहे।
बीते दिनों उदयपुर में हुए चिंतन शिविर में ये कार्यक्रम तय किया गया था। कांग्रेस की आजादी के गौरव यात्रा के jharkhand में कांग्रेस कोटे के मंत्रियों को भी छह छह जिलों की जिम्मेदारी सौंपी गई है। साथ ही विधायकों को भी अपने क्षेत्र में रहने का निर्देश दिया गया है। कांग्रेस विधायक दल के नेता आलमगीर आलम ने कहा है कि jharkhand में इसका सफल आयोजन होगा।
jharkhand में पूरी तैयारी है और आजादी का पचहत्तर वर्षगांठ को पूरी होने जा रहा है और पूरे देश में कांग्रेस पार्टी ने आजादी का गौरव यात्रा के रूप में निकालने के काम कर रहे हैं। और नौ तारीख से चौदह तारीख तक विशेष करके jharkhand में सभी मंत्री, सभी विधायक को इस कार्यक्रम में शरीक होंगे। जो मंत्री है चार पांच छह जिला में शरीक होंगे, जो विधायक है अपना जिला में शरीक होंगे या दूसरा जिला अगर कोऑर्डिनेटर है तो वो भी दूसरा जिला में देखेंगे। और संगठन के तमाम लोग लगे हुए हैं।
हर जिलों में कांग्रेस छह दिनों में पचहत्तर किलोमीटर की यात्रा तय करेगी, जिसके जरिए लोगों से जुड़ने का मौका भी पार्टी को मिलेगा। इस कार्यक्रम में मॉनिटरिंग दिल्ली से भी होगी, इसलिए प्रदेश कांग्रेस ने इसको लेकर मजबूत तैयारी की है। news eleven Bharat के लिए कैमरामैन सुशील के साथ विपिन उपाध्याय की रिपोर्ट।
Like and share videos, subscribe करें हमारा चैनल और प्रेस करें bell icon. News eleven Bharat, सच है तो दिखेगा।